नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पे जहां पे आपको हर तरह की टीचिंग रिक्रूटमेंट की इंफॉर्मेशन दी जाती है। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए देखते हैं EKLAVYA MODEL RESIDENTIAL SCHOOL यानी कि EMRS की जो रिक्रूटमेंट आई है 2021 में, इसका सिलेबस क्या होने वाला है। देखो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, यहाँ से आप देखो, जब आप आओगे यहाँ पे देखो ये वाला जो पॉइंट है ना, मैं इसे पॉइंट आउट करता हूँ, आप समझ जाओगे। सिलेबस फॉर एग्जामिनेशन 2.4 में जो है ये दिखेगा आपको, और पेज नंबर कहाँ दिखेगा, 8 में। तो चलिए पेज नंबर 8 की ओर मैं डायरेक्ट बढ़ता हूँ और आपको सिलेबस जो है समझाने की कोशिश करता हूँ। तो हैं जहाँ पे वो तथाकथित वो बता रहे हैं कि सिलेबस आ गया है, अरे और ये सिलेबस में पूछा जाएगा, वो पूछा जाएगा। एक्चुअली जब ऑफिशियल जो इन्होंने डॉक्यूमेंट रिलीज करी है, नोटिफिकेशन रिलीज करी है, यहाँ कुछ बताया ही नहीं है, उन्हें कहाँ से पता चल जाता है? डायरेक्ट मोदी जी से कांटेक्ट है आपका क्या, या रमेश घड़ियाल निशंक से, ओ पोखरियाल, रमेश पोखरियाल निशंक से आपकी कोई साठगांठ है क्या जो आपको पता चल गया? ये बेवकूफ़ बना रहे हैं आपको, इनके चक्करों में बिल्कुल ना पड़ना। सिलेबस यही है और इसी के अकॉर्डिंग अब मैं बताता हूँ कि अब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का सब्जेक्ट जो है वो कैसे पढ़ोगे आप, उसका सिलेबस कैसे पता करोगे, उसके लिए एक हिंट मिलेगा आपको, don't worry. तो देखिए सबसे पहले मैं तुरंत एक जो है तुरंत कोशिश करता हूँ आपको समझाने की। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें है ना सिलेबस में, ये जो जो बातें लिखी गई है, आप अगर एक क्वेश्चन बनाते हो तो आपको एक मार्क्स मिलेगा करेक्ट क्वेश्चन के लिए। अगर आपने इनकरेक्ट बना दिया तो 0.25 आपका काट लिया जाएगा, यानी कि अगर आपने 4 गलत कर दिया तो एक सही भी किया है तो आपको 0 नंबर मिलेंगे, यानी कि आपका 4 गलत जो है एक सही को खा जाएगा। क्लियर हो गई, आसान भाषा में आप समझ लो। अब देखो प्रिंसिपल के लिए 160 मार्क्स का ही एग्जाम होगा, जो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर के माध्यम से, उसके लिए यहाँ से आप सारे सब्जेक्ट्स को देख सकते हो। और वाइस प्रिंसिपल और प्रिंसिपल के जो एग्जाम में है वहाँ पे सिर्फ छोटा सा अंतर है। एकेडमिक यहाँ पे 30 मार्क्स का होगा, लेकिन वाइस प्रिंसिपल में एकेडमिक का जो रोल है वो 60 मार्क्स का होगा, बस इतना सा ही है। और यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंस के लिए 70 नंबर पूछा जाएगा प्रिंसिपल के लिए, और यहाँ पे सिर्फ 40 मार्क्स का एग्जाम होगा। तो ये छोटी सी जो है मैंने डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश करी है, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो या फिर पीडीएफ तो मैंने टेलीग्राम पे डाल रखा है, Mithun Singh सर्च कर लेना आप टेलीग्राम पे, या फिर नीचे कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा हमारे फेसबुक चैनल का, वहां से भी जुड़ सकते हो आप मुझसे, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से भी जुड़ सकते हो। तो चलिए अब बात करते हैं पीजीटी और टीजीटी के सिलेबस का। सबसे ज़्यादा डिमांड इसी की रही है कि क्या सिलेबस होने वाला है। तो देखो पीजीटी की जो सिलेबस है दोस्तों वो आप यहाँ से देख सकते हो, 160 मार्क्स का ही एग्जाम होगा।
और आपको तीन घंटे का समय मिलेगा। और जिसे आप डेमोस्ट्रेशन डेमो बोलते हो या पर्सनालिटी टेस्ट इंटरव्यू, वो फोर्टी मार्क्स का एग्जाम होगा। General English, general Hindi, GK GS यानी कि करंट अफेयर्स भी इंक्लूडेड है इसमें, और analytic ability, numerical ability, computer literacy, ये सब आप मार्क डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ से देख सकते हो, नंबर ऑफ क्वेश्चन। और यहाँ से आप देख सकते हो टीचिंग एप्टीट्यूड, पेडागोजी और सब्जेक्ट नॉलेज, यहाँ से आप देख सकते हो 160 मार्क्स का ये है। उसके बाद देखो टीजीटी के लिए क्या है। अब यहाँ से आप बोलोगे कि सर ये जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है, सब्जेक्ट नॉलेज 80 मार्क्स का, ये कहाँ से पूछा जाएगा? बिल्कुल आपको बताया जाएगा, थोड़ा सा धीरज रखो, don't worry, panic नहीं होना है आपको। अब देखो टीजीटी के लिए 180 मार्क्स का एग्जाम होगा और 180 मिनट्स आपको मिलेंगे, यानी कि हर क्वेश्चन के लिए एक मिनट का टाइम को क्या किया गया है, कंसीडर किया गया है। यहाँ से आप देख लो सबसे पहली बात कि general Hindi, general English ten ten marks का पूछा जाएगा, सब्जेक्ट नॉलेज और करंट अफेयर्स टेन मार्क्स का पूछा जाएगा, फिफ्टीन एबिलिटी, एनालिटिक एबिलिटी और न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए टेन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, कंप्यूटर लिटरेसी पाँच नंबर का पूछा जाएगा, टीचिंग एप्टीट्यूड और पेडागोजी ट्वेंटी मार्क्स का और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का हंड्रेड मार्क्स का। तो देखो यहाँ पे उन्होंने सब कुछ दे रखा है और यहाँ से उन्होंने एक हाइपर लिंक भी दे रखा है, the details of the syllabus are given on the website. देखो डिटेल सिलेबस जो है ये इन्होंने दे रखा है, मैं ओपन कर लेता हूँ इस हाइपर लिंक से और आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ ये कैसे बेवकूफ़ आपको बना रहे हैं। कहीं भी इन्होंने सिलेबस नहीं दे रखा है। देखो यहाँ से आप जब आओगे तो अप्लाई करने के लिए आपको ये बोला जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हो वेबसाइट पे मैं पहुँच चुका हूँ। अब यहाँ से फी वगैरह है, कहीं पे भी इन्होंने सिलेबस की रत्ती भर की भी बात नहीं करी है। अब देखो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में मैं जाता हूं तो देखो ये क्या करेंगे, वही एक जो पीडीएफ मैंने डाउनलोड करा था पाँच एमबी का, फिर से ये डाउनलोड करने के लिए आपको बोल देंगे। देख लो मैं आपको सारी चीज़ें ऑनलाइन करके दिखा देता हूं ताकि कोई भी शक आपके अंदर ना रहे। उसके बाद में जो आइडिया आपको दूंगा उस आइडिया के अकॉर्डिंग आप चलोगे तो फायदे में रहोगे। देखो एक्चुअली ये आई हुई है रिक्रूटमेंट कहाँ से, ये रिक्रूटमेंट आई है सेंट्रल गवर्नमेंट से, यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा, राज्य सरकार का इसमें कोई हाथ नहीं है, केंद्र यानी सेंट्रल से जो रिक्रूटमेंट आई है। तो अब आप कैसे पढ़ोगे, तो मैं आपको बताऊं ना, ये पूरे सिलेबस को देखकर ना मुझे सिर्फ एक ही संस्था है, इंस्टीट्यूट है, उसकी याद आती है, that is D triple S B. वहाँ ऐसे ही पैटर्न में क्वेश्चनों को पूछा जाता है। तो आप क्या करो, डी ट्रिपल एस बी के जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, पीजीटी आपका chemistry, bio, physics, math, history, geography, whatever जो भी हो, आप पढ़ सकते हो वहां से, या फिर आप चाहो तो टीजीटी का भी पढ़ सकते हो, सेम चीज़ें को कुछ समझ सकते हो आप। अब देखो ये मिलेगा कहाँ से, सारे लोगों का मन में यही आता है कि ये कहाँ से मिलेगा। तो देखो मैं आपको बता दूं, आप ना पुराने प्रीवियस ईयर पेपर को डाउनलोड कर लो, ऑनलाइन सारे गूगल में अवेलेबल पड़े हैं, खुद से जाके खोज लो। अब सारे सब्जेक्ट देखो, हर किसी का सब्जेक्ट अलग-अलग है कॉम्बिनेशन, इतने लोगों का ऑनलाइन प्रोवाइड कराना that is not possible. आप खुद से गूगल करो और समझदार लोग तो कर ही लेंगे, तो करो भाई गूगल आप और समझ के पढ़ो। D triple S B, K B की भी आप जो है प्रीवियस ईयर पेपर को पढ़ सकते हो, आपके लिए बेनिफिशियल होगी। अगर किसी को पूरी, अगर जैसे मान लो कि कोई अगर मैथमेटिक्स का जो है पीजीटी के लिए देना चाहता है, टीजीटी के लिए देना चाहता है, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मैं बता दूं फ्री में ऑनलाइन अब सब कुछ अवेलेबल है। अगर इन सब बा-, के बावजूद अगर आप नहीं खोज पाते हो और आपको कोई स्पेसिफिक सब्जेक्ट का अगर नॉलेज चाहिए, जैसे कि मैथमेटिक्स के प्रीवियस ईयर पेपर या फिर फिजिक्स का प्रीवियस ईयर पेपर, आप मेल कर सकते हो। यहाँ से देख लो मेरी ईमेल आईडी, आपको कुछ नहीं करना है, लिखना है योर मिथुन, बिना किसी स्पेस के आप लिखना योर Mithun Singh, आप मुझे मेल कर लो your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपको जो है पीडीएफ में प्रोवाइड करा दूंगा। और देखो एक और वे है, अगर आप इंस्टा यूज करते हो तो at the rate I Mithun Singh, जी हाँ आई Mithun Singh पे मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो आप, देख लो। और बिना किसी स्पेस के आपको ये सारी बातें लिखनी है, आपको कुछ नहीं करना है, बस पचास रुपये का एक पेमेंट करना है। यहाँ से आप देख लो मेरी बैंकिंग डिटेल्स। देखो मैं फिर से बता दूं, मैं पैसे किसी से ठग नहीं रहा हूं, सारी चीज़ें ऑनलाइन फ्री में अवेलेबल है। अगर आपके अंदर उतनी भी नॉलेज नहीं है कि आप डाउनलोड कर पाओ तो मैं सारे लोगों को फ्री में प्रोवाइड नहीं करा सकता हूं। मेरे पास इतना खाली समय नहीं है कि मैं लोगों की सेवा करते रहूं और अपना लाइफ को गर्त में ले जाऊं। सिंपल सी बात है, खड़ी खरी बात आपको सुनानी है। अगर आप लेना चाहते हो तो सब्जेक्ट तो ही आप वेलकम हो, नहीं तो आप वीडियो को डिसलाइक करो, लाइक करो, या फिर जो भी आपके मन में भड़ास है निकाल दो कमेंट में और वापस जा सकते हो। फ्री में चीज़ें अवेलेबल है, खुद से सर्च करके ले सकते हो। लेकिन मैं अगर आपको दूंगा सर्च करके आपके स्पेशल सब्जेक्ट की, तो आपको मुझे पचास रुपये पे करने होंगे। जहाँ से आप मेरी ईमेल आईडी वगैरह आप यहाँ से देख लो, और ईमेल आईडी मैंने तो बता ही दिया था, आपको ईमेल करना है। यहाँ से आप मेरी बैंक अकाउंट नंबर देख सकते हो, यहाँ से आईएफएससी कोड भी देख सकते हो इसका, और ये मेरा नाम है, बैंक होल्डर अकाउंट होल्डर का नाम। आप पचास रुपये का ट्रांजैक्शन कर दो, मैं आपको सारी सब्जेक्ट की जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं वो अवेलेबल करा दूंगा। आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर इन्फॉर्मेटिव लगी है तो अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करें। Thank you so much. You guys are amazing. Keep reading, keep learning, keep growing. Thank you so much.